डियर स्टूडेंट्स, मैं Ramawatar Kantiwal आपके इस YouTube channel online English classes by Ramawatar Kantiwal में एक बार पुनः सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। स्टूडेंट्स, आज हम रेनबो का chapter number two, a room ten by eight, ten by eight का एक कमरा पढ़ेंगे। स्टूडेंट्स, ये पाठ पीढ़ी अंतराल के बारे में है, जो हमारे सामाजिक ताने बाने के लिए गंभीर चुनौती बन रही है। अर्थात पीढ़ी दर पीढ़ी हम अपने माता पिता, दादा दादी और बड़े बुजुर्गों के साथ अपमानजनक व्यवहार करने की प्रवृत्ति बढ़ती ही जा रही है। ये कहानी इस बिंदु पर प्रकाश डालती है कि किस प्रकार से आत्मसंतोष, अधिकार, उचित समझ का अभाव और आपसी प्रेम व देखभाल का अभाव इस विषमता को और अधिक बढ़ा देता है। आधुनिक फैशनेबल समाज द्वारा अपने माता-पिता तथा दादा-दादी के साथ अपमानजनक व्यवहार करने की बढ़ती प्रवृत्ति पर लेखक अपनी गंभीर चिंता व्यक्त करते हैं। ये एक विचारोत्तेजक कहानी है जो एक व्यंग्यात्मक शैली में लिखी गई है। This room might be ten by eight, said Mistress Malik, pointing to a square in the draft plan lying on the table before them. ये कमरा दस फीट लंबा और आठ फीट चौड़ा हो सकता है। श्रीमती मलिक ने नक्शे में एक चौखाने की ओर इशारा करते हुए कहा। दिस रूम माइट बी, ये कमरा हो सकता है टेन बाई एट, दस फीट लंबा और आठ फीट चौड़ा। Mistress Malik pointing to a square, Shrimati Malik ने एक चौखाने की ओर इशारा करते हुए कहा। स्क्वायर मीन्स चौखाना एंड पॉइंटिंग मीन्स इशारा करते हुए। In the draft plan lying on the table before them, ये नक्शा उनके सामने टेबल पर रखा था। It was the third time that she had made this suggestion. उसने ये सुझाव तीसरी बार दिया था। श्रीमती जो मलिक है उसने ये सुझाव कि ये कमरा दस फीट लंबा और आठ फीट चौड़ा होना चाहिए, ये तीसरी बार सुझाव दिया था। सजेशन मीन्स सुझाव। It seemed it didn't register on either her husband or the architect engaged to design the house.
ऐसा लगता था या प्रतीत होता था कि ये सुझाव न तो उसके पति पर और न ही भवन शिल्पी पर कोई प्रभाव डाल पाया, जिसको मकान का डिजाइन बनाने का काम दिया गया था। It seemed ऐसा लगता था या ऐसा प्रतीत होता था कि इट डिडंट रजिस्टर, ये प्रभाव नहीं डाल पाया। ये जो सुझाव है ये कोई प्रभाव नहीं डाल पाया किस पर, ऑन आइदर हस्बैंड, उसके पति पर, और द आर्किटेक्ट, और उस भवन शिल्पी पर। Engaged to design the house, जिसको मकान का डिजाइन बनाने का काम दिया गया था। आर्किटेक्ट मीन्स भवन शिल्पी एंड इंगेज मीन्स काम पर रखा गया। The Maliks were going to have a house of their own in Delhi. Malik परिवार दिल्ली में स्वयं का एक मकान बनाने जा रहे थे। Were going to have a house, मकान बनाने जा रहे थे, of their own in Delhi, Delhi में अपने स्वयं का। They had purchased a plot in the most fashionable colony of the town some time ago. उन्होंने कुछ समय पहले ही शहर की सबसे अधिक सुंदर कॉलोनी में एक भूखंड खरीदा था। They had purchased, उन्होंने खरीदा था, ए प्लॉट, एक भूखंड, in the most fashionable colony, अति सुंदर कॉलोनी में, ऑफ टाउन, शहर की, सम टाइम अगो, कुछ समय पहले। Now that they were posted back in Delhi, अब जबकि उन्हें दिल्ली में पुनः पदस्थापित कर दिया गया था। पोस्टेड बैक, पोस्टेड मीन्स पुनः पदस्थापित कर देना। दे थॉट, तो उन्होंने सोचा कि they might as well have the house built, कि अब वे मकान बनवा सकते थे। They might as well have the house built, built means बनाना, वे अब अपना मकान बनवा सकते थे। In her heart of hearts, Mrs Malik also decided that after completion of the house, she would stay back in Delhi even if her husband was transferred to another station. अपने दिल ही दिल में श्रीमती मलिक ने ये तय कर लिया था कि मकान के पूरा हो जाने के बाद वे दिल्ली में ही रहेंगी, चाहे उसके पति का स्थानांतरण किसी स्थान पर हो जाए।
In her heart of hearts, अपने दिल ही दिल में। Mistress Malik also decided, Shrimati Malik ये निश्चय कर लिया था कि after completion of the house, कि मकान के पूरा हो जाने के पश्चात she would stay back in Delhi, वह दिल्ली में ही रहेंगी। Even if her husband was transferred to another station, चाहे उनके पति का स्थानांतरण किसी स्थान पर हो जाए, ट्रांसफर स्थानांतरण होना। She was sick of their postings, वह उनके बार बार पदस्थापन से तंग आ चुकी थी, यानी उनके पति मिस्टर मलिक का पदस्थापन बार बार अलग अलग जगह पर होता ही रहता था, तो इस पदस्थापन से वह तंग आ चुकी थी। She was sick, sick means परेशान या तंग, ऑफ their postings उनके बार बार स्थानांतरण से। Every other year they were moved to a new place, प्रत्येक दूसरे वर्ष वे एक नए स्थान पर रहने को मजबूर होते थे स्थानांतरण की वजह से। एवरी अदर ईयर प्रत्येक दूसरे वर्ष, they were moved to a new place, उन्हें नए स्थान पर जाना पड़ता था या नए स्थान पर रहने को मजबूर वे होते थे। Now that the children were grown up, अब जबकि बच्चे बड़े हो गए थे, it was not desirable to shift them from school to school, तो उन्हें एक स्कूल से दूसरे स्कूल में भर्ती कराना अच्छी बात भी नहीं थी। It was not desirable, ये अच्छी बात नहीं थी, टू शिफ्ट देम, उन्हें भर्ती कराना, फ्रॉम स्कूल टू स्कूल, एक स्कूल से दूसरे स्कूल में। Mistress Malik said if he must, Mister Malik could go all alone. वे कहती थी, श्रीमती मलिक कहती थी कि अगर जाना ही पड़े तो श्रीमान मलिक अकेले ही जा सकते थे। मिस्ट्रेस मलिक सेड, श्रीमती मलिक कहती थी, if he must, Mister Malik could go all alone, अगर जाना पड़े, उन्हें जाना पड़े तो वे श्रीमती सॉरी श्रीमान मलिक अकेले ही जा सकते थे। She would settle down permanently in Delhi with the children. वह तो बच्चों के साथ स्थायी रूप से दिल्ली में ही रहेगी, ऐसा उसने दृढ़ निश्चय कर लिया था। She would settle down, वह रहेगी परमानेंटली स्थायी रूप से, इन दिल्ली, दिल्ली में, विद द चिल्ड्रेन, बच्चों के साथ। She would have her mother in law for company. संगति के लिए उनकी सास उनके साथ रहेंगी। सोचती है संगति के लिए मेरी जो सास है वो मेरे साथ रहेंगी। कंपनी, कंपनी मीन्स संगति, साथ रहना। Mister Malik had no objection to it. Mister Malik को भी इसमें कोई एतराज नहीं था। This room might be ten by eight, Mistress Malik repeated. ये कमरा दस फीट लंबा और आठ फीट चौड़ा हो सकता है, श्रीमती मलिक ने दोहराया। रिपीटेड दोहराया। Her husband was attending to a telephone call in the adjacent room. उनके पति पास वाले कमरे में टेलीफोन पर बात कर रहे थे। हर हस्बैंड उसके पति, was attending to a telephone call, telephone पर बात कर रहे थे, इन द एडजेसेंट रूम, बगल वाले या पास वाले कमरे में। But this is a store, लेकिन ये तो स्टोर है। The architect explain to Mistress Malik. उस गृह शिल्पी ने या भवन शिल्पी ने श्रीमती मलिक को समझाया। आर्किटेक्ट गृह शिल्पी या भवन शिल्पी, एक्सप्लेन समझाया किसको? टू मिस्ट्रेस मलिक, श्रीमती मलिक को। यस हाँ, बट लेकिन आई थॉट मैंने सोचा, it could be my mother in law's room, ये मेरी सास का कमरा हो सकता है। कुड बी हो सकता है, my mother in law's room मेरी सास का कमरा। एंड आफ्टर हर और उनके बाद, it might be used as a store room, इसे स्टोर रूम के रूप में काम में लिया जा सकता है। यानी मेरी सास के गुजरने के पश्चात इसको स्टोर रूम के रूप में काम में लिया जा सकता है। The architect didn't seem to understand, ऐसा लगा कि भवन शिल्पी इस बात को समझ नहीं पाया। सीम प्रतीत हुआ या लगा, अंडरस्टैंड मीन्स समझना, इस बात को समझ नहीं पाया। He looked puzzled by Mistress Malik's observation, वह श्रीमती मलिक की टिप्पणी से भ्रमित सा दिखाई दिया। लुक्ड दिखाई दिया, पजल्ड भ्रमित सा, उलझन में, बाय मिस्ट्रेस मलिक्स ऑब्जर्वेशन श्रीमती मलिक की टिप्पणी से।
I mean मेरा मतलब है, my mother in law could use the room for the present. मेरी सास इस कमरे को वर्तमान में काम में ले सकती है। एज you know, जैसा कि आप जानते हैं, she is old and infirm, वे बूढ़ी और कमजोर है। ओल्ड बूढ़ी एंड इन्फर्म मीन्स कमजोर। She isn't going to be there for, वे हमेशा तो रहेंगी नहीं। एंड आफ्टर हर, और उनके बाद, it could be converted into a store room, इसे स्टोर रूम में बदला जा सकता है। कन्वर्टेड, could be converted, बदला जा सकता है, into store room, store room में। मिस्ट्रेस मलिक एक्सप्लेन्ड हाल्टिंगली, श्रीमती मलिक ने रुक रुक कर कहा। एक्सप्लेन समझाया, कहा, हाल्टिंगली रुक रुक करके। स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। इसका रिमेनिंग पार्ट अगले वीडियो में दिया जाएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Have a nice day.